असलाओ अलेकुम, हेलो एब्रियानी की बहुत ही जबर्दस रेसिपी इसमें आपको चैनीज फ्लेवर के साथ साथ डेसी चर्च भी मिलेगा बहुत ही जबर्दस देसी तड़के के साथ मेलाई हूँ चैनीज बिर्यानी जो आपको जरूर पसंद आएगी तो चलिए बनाते ह है चैनीज बिर्यानी चैनीज चिकन बिर्यानी तो इसके लिए मैंने चिकन लिया है बोलने स्टिकन 250 ग्राम उसे क्यूब की शकल में काट लिया है मेरेनेट करते हैं इसमें डाला जिंजर कालिक पेस वंटेबल स्पून सोया सास वंटी स्पून चिली सास वंटी स्पून व नमक वन टी स्पून अची तरह से मिक्स करके इसे मैंने दो घंटे के लिए रख दिया था फ्रीज में आपके पास टाइम कम है तो इसे आप आधे घंटे के लिए भी मेरिनेट कर सकते हैं अब एक मैंने पहल लिया है उसमें डाला को किंग वाइल और क्रश कार्लिक वन टेब इसमें एड कर दे रही हूँ मैरिनेट चिकेन फ्लेम को मैंने हाई रखा है इसको अच्छी तरह से सौटे कर लेना है जब तक एक चिकेन का कलर से ना हो जाए फानी इसमें मैंने बिल्कुल एड नहीं किया है कुछ दे तक इसे अच्छी तरह से बुनने के बाद मैंने लीट से कवर कर दिया था फ्लेम को लो कर दिया था एक मिनट के लिए से कुक करना है एक मिनट के बाद देखते हैं तो चिकेन अपना फानी भी छोड़ दिया था और चिकेन अच्छी तरह से टिंडर हो गया है कु आमचे लीफट्लेक्स वन्टी जिँब्स्ट, सिरका वन्टीस फून और क्रेन चिली सॉस लटीस कूल थे जिक हैं टिशली कली, हाइची तरह से एपक्ति हमक्षाएको मिक्स कlooking लेतेंगे उसके बाद इसमें ने टालतें, वेजिटेबल्स में मैंने लिया है, एक कैरेट, बड़े साइस का, उसे क्यूब की शकल में काट लिया है, एक कैप सी कम, लार साइस का प्यास, उसे भी क्यूब की शकल में काट लिया है, मतर आप इसमें डाले, मेरे पास मतर नहीं था, इसलिए मैंने नहीं डाला, एक कप मैं कैबेश टाल दिया है उसे भी बारिक काट लिया है रफली चॉप कर लिया था फ्लेम को हाई रखा उसको अची तरह से मिक्स कर लेना अची तरह से मिक्स करने के बाद इसमें में थोड़ा सा एड किया है नमक और इस पे गॉनियन और इसे लीट से कवर कर दिया है लीट से कवर कर दिया है फ्लेम को लो कर दिया है और इसे थोड़े दिर के लिए कुक करना है ताकि जो वेजेटेबल से वो गल जाए ओवर कुक नहीं करना क्योंकि चाइनिज है तो इसे साइट कर लेते हैं उसके बार बिर्यानी चैनिस बिर्यानी के लिए बिर्यानी के लिए राइस तैयार कर लेते हैं तो राइस के लिए मैंने बॉयल करने के लिए एक बरतन लिया है उसमें पानी राला है वन हैंड हाफ टीस्पून नमक हरी मिर्श दो और थोड़ा सा तेल डाल दिया है पानी को अच्छी तरह से बॉयल कर लिया है चावल मैंने बसमती राइस लिया है और उसे एक घंडा के लिए पानी में सूप कर दिया था पांसो गिराम चावल लिया है तो इसे कुख करते हैं लीट से कवर कर दिया है उसके बाद देखते हैं तो चावल जो है अच्छी तरह से कुख किया है 80-90% तक जिस तरह से बिर्यानी के लिए राइस तयार करते हैं उसी तरह से मैंने राइस से तयार कर लिया और इसे ट्रेन ओड कर लिया पानी को साइट कर एक पैंल लिया, उसे में कुगिंग उएल डाला है और इसको कुगिंग वियु की तरह इसके उपर से राइस डाल दिया है इसे नहीं और टेस्टी बना ले के लिए इसके उपर से रेट चिली सॉस डाला है ट्रिंग चिली सॉस और स्वेया सॉस और स्प्रेग उनियन विवर्स भी बहुत ही जबरदस तयार हुआ था और इसे मैंने इसी तरह से सर्फ किया था आप चाहे तो इसके साथ चिकन चिली या मैंचुरियन डाल सकते लेकिन ये बहुत ही जबरदस्ट हुआ था इसके उपर मैं फिर से चिकन और वेजिटेबल्स को डाल दे रही है अच इस बहुत ही सबरदस्ट खिला खिला सा तयार हुआ था चैनिस फ्लेवर के साथ आई होप की रिसी पे आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें आपना फीडबैक दें और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करें इसके उपसे फैंड में चीली सॉस रेड चीली सॉस ग्रीन चीली सॉस और सोया सॉस डाल दिया है और स्प्रिंग उनियन लीट से कवर कर दिया है और पांच मिनट के लिए से दम देना फ्लेव को लोग कर दिया आप चाहिए तो इसके नीचे कोई मोटा वसल या तवाव गयरा रखते इस तरह से बिर्यानी को कर दो कर दो था है